तो बच्चों, आज की जो एक छोटी सी ट्रिक लाई हूँ बहुत ही अमेजिंग है। कई बार हमें ऐसी प्रॉब्लम आती हैं जिसके लिए हमें प्लम्बर को बुलाना होता है, इलेक्ट्रिशियन को बुलाना होता है, बहुत सारे नखरे करते हैं, ढेरों पैसे भी लेते हैं और बहुत सारे नखरे करते हैं, टाइम से भी नहीं आते। ऐसे में हम बहुत परेशान हो जाते हैं। जैसे सिंक बंद हो जाता है, चिमनी बंद हो जाती है, या फिर आज की जो प्रॉब्लम है ये है हैंड शावर आपका पानी ही नहीं देता।
आज इंतज़ार मत करो, आज खुद ही इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दो। अब आपको लगेगा प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी, ये प्लम्बर वाली हमसे हो जाएगी। चलिए वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगी कि जब भी आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल न जाएं। आप एक पॉलीथिन लीजिए, उसमें डाल दीजिए करीब एक कप विनेगर। विनेगर मतलब सिरका, जो वाइट सिरका होता है ना जिससे हम चाइनीज़ वगैरह फूड में डालते हैं, वही बस उसमें डाल दीजिए मीठा सोडा, करीब करीब दो चम्मच बेकिंग सोडा जो हमारे किचन के अंदर होती है। दोनों चीज़ें हमारे घर में होती हैं और ये नहीं हो दो तभी भी मैं आखिरी आपको बताऊंगी कि आप इसके बदले क्या चीज़ यूज़ कर सकते हो। तो बस दोनों चीज़ों को मिला लिया, इसमें रिएक्ट हुआ, आपने देखा ना, बस इसमें उस हैंड शावर को या नल के ऊपर आप इस तरीके से बांध लीजिए, बिल्कुल अच्छे से बांध लीजिए या रबर बैंड लगा लीजिए या गठान बांध लीजिए।
अब इसे मैंने यहाँ पर गांठ लगा दी है और 15-20 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद इस पानी को हमें फैलाएंगे नहीं, हो सकता है आपका जो हैंड शावर बहुत ज़्यादा गंदा हो, साफ नहीं हो पाया हो, तो इसी में हम वापस से इसे 15-20 मिनट रखेंगे। चलिए 15-20 मिनट हो गए, इसे चेक कर लेते हैं।
पहले उस पॉलीथिन वाले पानी को अलग रखिए और उस हैंड शावर को या नल को चेक कीजिए। उसके होल्स खुल गए होंगे तो तो वो फ़ौरन ही चलने लग जाएगा बढ़िया प्रेशर के साथ। और अगर उसमें थोड़ी सी भी कसर है तो उसके साथ थोड़ा सा रब कीजिए, टूथब्रश जो पुराना होता है ना, थोड़ा सा उसको रब कीजिए तो और अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उसके बाद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप क्या करेंगे, इसी पानी में थोड़ा बेकिंग सोडा और डाल के एक बार और गठान लगा के रख दीजिए। पंद्रह मिनट बाद इतना क्लीन हो जाएगा कि आप हैरान हो जाओगे। आप सोचोगे यार प्लम्बर का काम हमने खुद कर लिया, बिल्कुल कर लिया। एक और बात, अब मैंने बताया था ना कि आपके पास विनेगर और मीठा सोडा ना हो तो क्या करेंगे, आप क्या करें, थोड़ा सा गुनगुना पानी ले लें एक कप, उसमें एक इनो का सैशे डाल दें, वो भी यही काम कर देगा आपका। तो है ना बड़ा अमेजिंग सा, पाँच सात आठ रुपए में आपका काम हो जाता है। क्यों प्लम्बर के लिए आठ सौ रुपये खर्च करते हो और उसके बाद भी नखरे सहते हो।
देखा ना आपने बच्चों, कितनी अमेजिंग सी ये ट्रिक है, बहुत ही काम आएगी। आपने देखा कोई भी आपका शावर ये बंद हो जाता है तो यही तरीका है उसे ठीक करने का। आप इनो यूज़ कर सकते हैं, मीठा सोडा या विनेगर, ये सारी चीज़ें हमारे अक्सर घर में होती ही हैं। बच्चों पसंद आए ये ट्रिक तो कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और इसे शेयर ज़रूर करना। अगर इस चैनल पर नए आए हो इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाना।